बढ़ेंगे अपनी एक अलग अगली खबर की ओर, जहाँ पर अल्मोड़ा से खबर सामने आ रही है। अल्मोड़ा के भतौरगंज खान क्षेत्र में बीती रात को तेज रफ्तार ट्रक बेकाबू होकर खाई में गिर गया। इस हादसे में ट्रक चालक समेत दो लोगों की मौत हो गई, जबकि पुलिस ने देर रात को रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर दोनों शवों को खाई से बाहर निकाला। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार मंगलवार की देर रात को एक कैंटर वाहन अल्मोड़ा के ज़िले के भतौरजखान में सब्ज़ी उतारकर रामनगर वापस जा रहा था। तभी रामनगर रोड पर पुनवा धोखान के पास ही वाहन बेकाबू होकर करीब 500 मीटर गहरी खाई में गिर गया। सूचना मिलते ही बतरौज खान थानाध्यक्ष अनीस अहमद मायफोर्स आपदा उपकरणों के साथ मौके पर पहुँचे। पहुँच के साथ ही पुलिस ने खाई में नीचे उतरकर दोनों को रेस्क्यू किया, लेकिन तब तक ड्राइवर की मौत हो चुकी थी। हालाँकि दूसरा व्यक्ति गंभीर रूप से घायल था, जिसे पुलिस ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में पहुँचा दिया है, जहाँ उसका इलाज किया जा रहा है। फ़िलहाल डॉक्टरों ने उसे भी मृत घोषित कर दिया है और आपको बताते चले कि मृतकों की पहचान हरीश सैनी निवासी जोगीपुरा नैनीताल और गोधन सिंह रावत पुत्र चंदन सिंह निवासी जस्सा गांजा नैनीताल के रूप में हुई है। अब आपको बताते चले कि भतौरज खान रामनगर मार्ग पर पुनवादोखन सड़क हादसे को लेकर काफ़ी संवेदनशील जगह है। इस स्थान पर इससे पहले भी कई दुर्घटनाएँ हो चुकी हैं और अभी पिछले महीने ही एक यात्रियों के भरी हुई केएमयू की बस इस स्थान से दुर्घटनाग्रस्त हो चुकी थी, जिसके बाद बाल बाल बच गए थे लोग। और उत्तराखंड सरकार में कैबिनेट मंत्री बिशन सिंह चुफाल में उनके साथ ही एस्कॉर्ट में शामिल कार मंगलवार को देर रात हादसे का शिकार हो गए। इस हादसे में ड्राइवर और कार सवार अन्य लोगों को हल्की चोटें आईं, जबकि यह हादसा पिथौरागढ़ ज़िले में हुआ है, जब मंत्री बिशन सिंह चुफाल अपने एस्कॉर्ट के साथ डीडीहाट जा रहे थे। इस दौरान आपको बता दें कि जानकारी के मुताबिक हादसे पर अधिक पाला होना बताया जा रहा है। इस वजह से मंत्री बिशन सिंह अपनी एस्कॉर्ट की शामिल कार पलट गई और इसके साथ ही आपको बता दें कि कुछ दिन पहले कैबिनेट मंत्री धन सिंह रावत की कार भी हादसे का शिकार हो गई थी। इस हादसे में मंत्री धन सिंह रावत बाल बाल बच गए थे। तो वहीं आपको बता दें कि बिशन सिंह चुफाल के काफिले की गाड़ी इसी साल 15 अक्टूबर को भी हादसे का शिकार हुई थी। इस हादसे में पेयजल मंत्री बिशन सिंह चुफाल बार बार बचे थे, जबकि आपको बता दें कि चुफाल पिथौरागढ़ ज़िले में एक कार्यक्रम के लिए वो जा रहे थे। तब पेयजल मंत्री बिशन सिंह की फ्लीट की एक गाड़ी का ब्रेक फेल हो गया था। हादसे में स्टाफ को हल्की चोट आई थी। गनीमत रही कि कार सड़क पर ही रुक गई, नहीं तो नीचे उफनती गौरी गंगा नदी में बह जाती। इस हादसे का बड़ा रूप भी लिया जा सकता था।
और पिछले दिनों ही विदेश यात्रा से लौटे देहरादून और हरिद्वार के चार ओमिक्रॉन पॉजिटिव मरीजों की आरटीपीसीआर जांच रिपोर्ट अब नेगेटिव आ गई है। चारों पूरी तरह से स्वस्थ हैं। प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के करीब 44 नए संक्रमित केस सामने आए, जबकि चार ओमिक्रॉन के मरीज ठीक होकर घर लौट चुके हैं। कुल 28 मरीजों ने कोरोना से जंग जीती और अब प्रदेश में 227 एक्टिव केस मौजूद हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किए गए बुलेटिन के मुताबिक मंगलवार को सामने आए 44 नए मामलों में देहरादून में सर्वाधिक 25, नैनीताल में 10, चमोली में एक, चंपावत में तीन, हरिद्वार में तीन, टिहरी और उधम सिंह नगर में एक एक मामला शामिल है। अल्मोड़ा, बागेश्वर, पौड़ी, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी में कोई नया मामला पिछले 24 घंटे में सामने नहीं आया। उधर मंगलवार को कोरोना के 28 मरीज स्वस्थ हुए। साथ ही मंगलवार को प्रदेश में तिरपन हजार पाँच सौ छह लोगों को कोरोना वैक्सीन से बचाव के लिए वैक्सीन दी गई और अब तक प्रदेश में सतहत्तर लाख उनसठ हजार नौ सौ बयासी लोगों को पहली डोज दी जा चुकी है, जबकि बासठ लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ सत्तानवे लोगों को दोनों डोज दी जा चुकी है। इस दौरान अठारह से लेकर चवालीस आयु वर्ग तक अब तक के पैंतीस लाख छियासी हजार तीन सौ चवालीस लोगों को दोनों डोज दी जा चुकी है।